Hello friends, welcome to SH fashion world. आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ कि हम वी नेक की कटिंग किस तरह से करते हैं, निटिंग में हम वी नेक की कटिंग किस तरह से करते हैं और उसके साथ हम border भी बनाएंगे, Armhole वाला border भी हम साथ में बनाएंगे। ये मैं हाफ sweater बनाने वाली हूँ, तो ये जो sweater है ये बेबी बॉय के लिए है, किड के लिए है, मतलब 4 से 5 ईयर के बच्चे को है या 5 से 6 ईयर तक के बच्चे को आप रख लीजिए। उस पर हम किस तरह से देंगे और इस वीडियो को देखने के बाद आप किसी भी, चाहे वो gentssweatet का बना रहे हो या बच्चों का बना रहे हो, किसी भी sweater में जो v neck की शेप है उसको आराम से दे लोगे। और उसके साथ हम जो Armhole का border बनाते हैं v neck के साथ, वो किस तरह से बनाएंगे वो आज की इस वीडियो में आपको पता चल जाएगा। तो इसका ये जो डिजाइन है ये मैं आपके साथ पहले शेयर कर चुकी हूँ और उसके साथ इसका बैक जो पार्ट है वो भी मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। तो उसका लिंक मैं आपको दोनों जो तीनों पार्ट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दूंगी। मैंने साथ में आपको जो Armhole का border हम साथ में किस तरह से बनाते हैं वो भी वीडियो डाल दी है, तो प्लीज उसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, वहां से जाकर आप चेकआउट कर सकते हो। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो हमने क्या करना है, सबसे पहले हमेशा की तरह हमें यहाँ पर अपने फंदे काउंट करने हैं, हमारे पास टोटल कितने स्टिचेस है और कहाँ पर आपको नेक की शेप देनी है वो आपको बता देती हूँ। जब आपको लगे, देखिए जब जब आपका जो shoulder तक हो जाए, जहां पे आपको Armhole की शेप देनी है, वहां से आपको जो v neck की शेप है वो देनी स्टार्ट कर देनी है। सबसे पहले हम v neck की शेप देंगे और उसके बाद हम यहाँ पर Armhole की कटिंग करेंगे। अगर आप ऐसा नहीं करते हो तो फिर आपका जो v neck है वो फिर टाइट हो जाता है, तो इसीलिए पहले आप इसकी कटिंग जरूर कीजिए। जब आप Armhole बना रहे हो उससे पहले ही आप इसकी कटिंग कर लीजिए, या फिर एकदम बाद एकदम बाद आप जैसे आपने कटिंग कर दी, जैसे 3 2 1 की आप कटाई कर रहे हो, उसके एकदम बाद दे दीजिए। यह डिपेंड करता है आप पे, वरना फिर आपका गला बहुत छोटा हो जाता है और फिर वो टाइट बन जाता है। तो मैं पहले ही दे रही हूँ। यहाँ पर देखिए मेरा shoulder के पास जितनी मुझे shoulder तक इसकी लंबाई चाहिए, जहां तक मुझे Armhole तक इसकी लंबाई चाहिए उतनी मेरी लंबाई ये हो चुकी है। और उसके बाद हम यहाँ पर इसकी नेक कटिंग करेंगे, v neck कटिंग करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर फंदे काउंट करने हैं। तो मेरे जो टोटल स्टिचेस हैं वो है मेरे पास यहाँ पर 85, 85 फंदे मेरे पास यहाँ पर है। तो एक फंदा हम सेंटर में रखेंगे v neck के लिए और बाकी बच गए हमारे पास 84 फंदे, मतलब 84 स्टिचेस। तो इनको हमने अब आधा आधा डिवाइड करना है। अगर हम 84 फंदे को डिवाइड आधा आधा करते हैं उनका, तो उनका आधा आधा हमारे पास यहाँ पर 42 स्टिचेस हमारे यहाँ पर रहेंगे, 42 स्टिचेस हमारे इस तरफ रहेंगे और बीच में हमारा एक फंदा रहेगा। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, 42 स्टिचेस बना लेंगे।
तो ये पहली रो है राइट साइड से। सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम यहाँ पर बना लेंगे 42 स्टिचेस। जो भी डिज़ाइन है उसके साथ आप 42 स्टिचेस बना लीजिए। जैसा भी आप डिज़ाइन डाल रहे हो उसके साथ आप 42 स्टिचेस यहाँ पर डाल लीजिए। तीन, चार, डालने नहीं है सॉरी बनाने हैं 42 स्टिचेस। पाँच, छः, सात। यहाँ पर देखिए मैंने 42 स्टिचेस यहाँ पर बना लिए हैं और यहाँ पर है मेरे पास 43 स्टिचेस और इधर है मेरे 42 स्टिचेस। और ये हमारा सेंटर वाला फंदा है, तो 42 फंदे हमारे इस तरफ रहेंगे और 42 फंदे हमारे इस तरफ रहेंगे और ये हमारा सेंटर वाला फंदा है। उससे पहले ये जो बयालीसवां फंदा है इसको मैं इस तरह से नहीं बनाऊंगी। ये देखिए, ये मैंने नहीं बनाया। अब यहाँ पर देखिए एक फंदा मैंने यहाँ से उतार लिया, मतलब इकतालीस फंदे बनाए और बयालीसवां फंदे मैंने यहाँ पर उतार लिया। ये हमारा सेंटर वाला फंदा है और यहाँ से हमारे इस तरफ को भी बयालीस फंदे हैं। तो अब हमने क्या करना है, पहले देखिए ये जो सेंटर वाला फंदा है, ये जो सेंटर वाला फंदा है इसे हम आगे लाएंगे और इस फंदे को पीछे ले जाएंगे। तो किस तरह से करेंगे देखिए, इसको हम आगे की तरफ से आगे लाएंगे ताकि हमारा ये फंदा बाद में सीधा दिखे, और इस फंदे को पीछे ले जाएंगे, इसको इस तरह से सिलाई पर डालेंगे। अब हमने क्या करना है, अब ये तीनों फंदे देखिए, एक ये फंदा, एक ये फंदा और एक ये फंदा, इन तीनों को हमने पीछे की तरफ से एक फंदा बना लेना है। ये देखिए इस तरह से हमने एक फंदा बना लिया ये, और इसको हमने, ये हमारा सेंटर वाला फंदा रहेगा। अब ये हमारा सेंटर वाला फंदा है और यहाँ पर अब हमारे पास 41 स्टिचेस हैं और इधर भी हमारे पास 41 स्टिचेस हैं और ये हमारा सेंटर का फंदा रहेगा। अब इसके बाद आप जो भी डिजाइन डाल रहे हो उसके साथ आप ये पूरी रो बना लीजिए। और इस फंदे को आपने या तो अभी आप इसको स्टिच मार्कर पर या सेफ्टी पिन में किसी में भी उतार सकते हो या बाद में भी आप इसको उतार सकते हो, क्योंकि इसको अब हमने बनाना नहीं है, ये फंदा हमारा इसी तरह से रहेगा। तो अभी मैं बाद में इसको उतारूंगी अगली सिलाई पे, ठीक है। तो अभी आप जो भी डिजाइन डाल रहे हो उसके साथ आप इसको इस तरह से कंप्लीट कर लीजिए। 41 स्टिचेस आपके पास रह गए हैं, अब इनको बना लीजिए। तो देखिए ये रो मैंने यहाँ पर बना करके कंप्लीट कर ली है। अब हम रॉन्ग साइड पर हैं। रॉन्ग साइड पर तो रॉन्ग साइड पर पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर सबसे पहले हम, क्योंकि हम इसको देखिए border के साथ बना रहे हैं, तो सबसे पहले हम यहाँ पर इसकी Armhole की शेप देंगे। यहाँ पर हम Armhole की शेप देंगे रॉन्ग साइड पे, और ये हमारी इस तरफ वाला हिस्सा है, यहाँ पर हम पहले Armhole की शेप देंगे। तो Armhole की शेप देखिए मैंने, ये मेरा बैक का पार्ट है, अगर आपने ये वाली वीडियो देखी होगी और मैंने इस पे बताया था आपको किस तरह से आपको शेप देनी है, तो वही मैं यहाँ पर ये बॉर्डर मैंने साथ में बनाया हुआ है तो इसी बॉर्डर के साथ हम किस तरह से वी नेक की शेप देंगे। तो पहले हमने यहाँ पर देखिए ये इस तरह से बीच में जो फंदे कम कर लिए, बीच का फंदा सेंटर निकाल के हमने शेप देना स्टार्ट कर दी है वी नेक की। अब यहाँ पर सबसे पहले हम नौ फंदे कास्ट ऑन करेंगे। नौ फंदे हम यहाँ पर सबसे पहले बनाएँगे क्योंकि रॉन्ग साइड है तो नौ फंदे आप कास्ट ऑन कर लीजिए। मैं नौ फंदों का बॉर्डर डाल रही हूँ, आप जितने भी फंदों का बॉर्डर डाल रही हो उतने फंदे आप यहाँ पर डाल सकते हो। मैं इस तरह से डालूँगी, ये इस तरह से डालते हुए मैं नौ फंदे बना लूंगी और फिर उसके बाद मैं शेप दे दूंगी यहाँ पर। चलिए मैं थोड़ा सा आपको बता देती हूँ। वैसे मैंने पहले इस पर ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है, ज़्यादा आप अच्छे तरीके से सीखना चाहते हो तो फिर आप उसको ज़रूर वॉच कीजिए। तो इस तरह से देखिए मैंने यहाँ पर नौ फंदे जो Armhole का बॉर्डर बनेगा उसके लिए मैंने बना दिए हैं। उसके साथ ही हम शेप किस तरह से देंगे। अब क्या करेंगे, ये रॉन्ग साइड है तो इसमें हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो मैंने दो फंदे यहाँ पर आई कॉर्ड के लिए रखे हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो ये दो फंदे मेरे I cord के लिए हैं। उसके बाद मैंने उल्टा सीधा उल्टा सीधा बॉर्डर इस तरह से डाला है, तो इसी तरह से मैं डालूंगी नौ फंदों में। सबसे पहले दो फंदे मैं उल्टे बना लूंगी, रॉन्ग साइड है तो दो फंदे उल्टे बनाऊंगी, वन हो गया और ये टू, दो फंदे मैंने उल्टे बना लिए। फिर यहां से हम बॉर्डर को स्टार्ट करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा बनाएंगे। इस तरह से करते हुए हमने नौ फंदे ये बना लिए हैं। धागा अपनी तरफ करेंगे। अब ये कि फंदा जो दसवां फंदा है और उसके साथ ही आगे वाला फंदा, इन दोनों का हमने दो का एक करना है। इस तरह से दो का एक कर लिया, ये देखिए इस तरह से दो का एक कर लिया। फिर हम यहीं से ही टर्न हो जाएंगे। हम हर रॉन्ग साइड में इस तरह से फंदा बंद करेंगे, यहीं से टर्न होंगे हर बार, जब तक कि हमारे नौ फंदे यहाँ पर कम नहीं हो जाते। नौ फंदे हमने कम करने हैं इसी तरह से हर रॉन्ग साइड में, तब तक हम सिर्फ यही बॉर्डर ही बनाएंगे। अब इस पहले वाले फंदे को स्लिप करेंगे, धागा पहले पीछे की तरफ रखना है, पहले वाले फंदे को स्लिप करेंगे, फिर जैसा आपको बॉर्डर दिख रहा है वैसा ही बनाना है। एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक उल्टा। अब लास्ट के दो फंदों में आई कॉर्ड है तो इस फंदे को मैं उतारूंगी और आगे वाले फंदे को बनाऊंगी।
अब आ जाइए फिर से रॉन्ग साइड पे। तो एक फंदा हमारा यहाँ पर कम हो गया है। हर रॉन्ग साइड की रॉ में हमने इसी तरह से फंदे कम करने हैं। जब नौ फंदे हमने यहाँ पर कम करने हैं, मतलब कहाँ तक कम करने हैं, देखिए एक हमारा हो गया है। हर दसवें फंदे के साथ हमने आगे वाला फंदा बनाते जाना है रॉन्ग साइड में, और राइट साइड से हमने इसी तरह से बनाना है। सिर्फ यही बॉर्डर हमारा बनेगा, तब तक हमने आगे तक कोई भी फंदा bunai नहीं करना है। कहाँ तक देखिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एक हमारा बंद हो गया है। तो यहाँ तक हमने ये फंदे बंद करने हैं। तब तक हम सिर्फ यही बॉर्डर ही बनाएंगे, इसके आगे हमने bunai नहीं करनी है। तो इस तरह से आप इसको बना लीजिए। देखिए इस फंदे को स्लिप किया, इसको उल्टा बनाया, एक रो मैं आपको बता देती हूँ, धागा पीछे। अब एक फंदा सीधा बनाएंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, एक फंदा सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, धागा पीछे, एक सीधा, धागा आगे। अब यहाँ पर देखिए हमने ये दो फंदों का एक फंदा किया था, तो इसी के साथ जहां पर हमने दो फंदों का एक फंदा किया, इसके साथ ये ये दो का एक जो किया था वो वाला फंदा और इसके साथ आगे वाला फंदा, इन दोनों का हमने दो का एक करना है। यहाँ पर देखिए दो फंदे हमारे कम हो गए, एक पहली रो में, एक तीसरी रो में, रॉन्ग साइड। फिर यहीं से ही फिर से हम टर्न हो जाएंगे। अब सेम इसी तरह से हम बनाएंगे, देखिए जब तक कि हमारे नौ फंदे कम नहीं हो जाते। राइट साइड से हमने कुछ भी कम नहीं करना है, सिर्फ रॉन्ग साइड से हमने फंदे कम करना है। तो इस तरह से आप ये शेप पूरे नौ फंदे कम कर लीजिए, और बाकी आपको ज़्यादा देखना है तो फिर आप स्पेशल वीडियो वॉच कर सकते हो जो मैंने इसके ऊपर बनाई है। ऊपर आपको उसका आई बटन आ रहा होगा, प्लीज़ पहले वो सीख लीजिए।
होल की शेप दे दी है। देखिए नौ फंदे मैंने यहाँ पर कम कर लिए हैं और उसके बाद हमारा ये इस तरह से दिखेगा। जब हम नौ फंदे पूरे कम कर देंगे उसके बाद हमारा देखिए हमने सिर्फ यही बनाए हैं, नौ फंदे यहाँ पे कम किया, उसके बाद हमने यहाँ तक कुछ भी नहीं बनाया है। अब हम क्या करेंगे, देखिए नौ फंदे जब हमारे पूरे कम हो जाएंगे, रॉन्ग साइड पे अब हम हैं, रॉन्ग साइड पे यहाँ पर मेरे नौ फंदे कम हो गए हैं पूरे। और अब हमारे पास टोटल फंदे जब हम यहाँ तक, जहाँ तक हमने देखिए तीन का एक किया था, ये हमारे तीन के एक किया था वो वाला फंदा है। अब इससे इधर तक ये हमारा मिडल वाला फंदा है, सेंटर वाला, जिसे हमने उतारना है दूसरे जो स्टिच मार्कर है उस पर या फिर सेफ्टी पिन पे, उस पर हमने उतारना है। ये ये वो वाला फंदा है जो जैसे हमारा गला जब v neck बनेगा वो इस तरह से ऊपर को आएगा, ये वो वाला फंदा है। तो यहाँ पर अब मेरे पास देखिए 41 स्टिचेस हैं और इस फंदा, ये मिडल वाला फंदा है और इधर भी हमारे 41 स्टिचेस हैं पूरे इसके साथ। देखिए क्योंकि यहाँ पर हमने नौ फंदों की ये डाली थी, ये हमने नौ फंदों का border डाला था, तो नौ फंदे हमने यहाँ पर कम भी कर लिए। तो पूरे अब हमारे यहाँ पर ये यहाँ तक मिडल जो जहाँ तक हमारा ये मिडल वाला फंदा है उसे इधर तक को हमारे इकतालीस फंदे हैं और उसे दूसरी तरफ को भी हमारे इकतालीस फंदे हैं।
अब हमने यहाँ तक मिडल का फंदा, देखिए जो तीन का एक किया था वो ये वाला फंदा है, इससे इधर तक हमने ये इकतालीस फंदे पूरे बना लेने हैं। जो भी आप डिजाइन डाल रहे हो उसके साथ आपने ये फंदे बना लेने हैं। यहाँ पर हमने दो का एक किया, ठीक है। तो अब हम ये पूरे फंदे बना लेंगे। जो भी आपका डिजाइन आ रहा है इकतालीस फंदे बना लीजिए, आगे नहीं बनाने हैं, सिर्फ इकतालीस फंदे आप बना लीजिए। तो यहाँ पर मेरा डिजाइन आ रहा है। डिज़ाइन जैसे मैंने आपको बोला कि मैंने पहले ही डिज़ाइन सिखा दिया है अपने चैनल पर, तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर है, प्लीज़ एक बार विजिट जरूर कीजिएगा अगर आप ये डिज़ाइन सीखना चाहते हो। तो पहले आप इन इकतालीस फंदों को बना लीजिए। तो अब देखिए मैंने पूरे इकतालीस फंदे यहाँ पर बना लिए हैं डिज़ाइन के साथ, जो मैं डिज़ाइन डाल रही हूँ। अब ये हमारा मिडल का फंदा है, ये रहा हमारा मिडल का फंदा। इसको पहले इस सिलाई में उतार लेंगे और यहाँ से अब हम टर्न हो जाएंगे। अब ये जो इधर वाले इकतालीस फंदे हैं इनको हम बाद में बनाएंगे, पहले हम इसकी bunai ऊपर shoulder तक कर लेंगे। जितना भी लॉन्ग हमारा shoulder होगा वहां तक हम इसकी bunai कर लेंगे। उसके बाद हम इधर के फंदे, इधर का डिजाइन बनाएंगे, गले का जो v neck है उसकी कटाई करेंगे। तो अब ये जो सेंटर मिडल वाला फंदा है इसको आप किसी भी के ऊपर उतार लीजिए, चाहे स्टिच मार्कर है या आपके पास जो भी सेफ्टी पिन है उसके ऊपर आप इसको उतार लीजिए अच्छे से, इसको इस फंदे को इस तरह से, और ये फंदा हमने इस तरह से बीच में रखना है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, इस तरफ शेप देंगे। तो शेप देने के लिए क्या करेंगे, देखिए पहले वाला फंदा मैं इस तरह से इसको उतार लूंगी, ये उतारा, फिर आगे वाला फंदा सीधा बनाऊंगी और फिर इस फंदे को इसके ऊपर से उतार देंगे। ये हमने हर बार राइट साइड में करना है। मैंने जैसे बोला आपको ये जो इकतालीस फंदे हैं इनके हमने कितने रखने हैं, इनके हमने रखने हैं, मतलब जितना आपने पहले आप बैक का पार्ट बना लीजिए, फिर आपको आइडिया हो जाता है कि आपको कितना, आपको जैसे आगे का जो shoulder की लंबाई है वो किस तरह से रखनी है। तो सबसे पहले आप जब भी नीटिंग करते हो, आपको भी sweater बनाना चाहते हो चाहे कार्डिगन बनाना चाहते हो, तो आप बैक का पार्ट सबसे पहले बनाइए। उसके बाद आपको आइडिया हो जाता है आपको नेक कितना रखना है। तो इस तरह से आपको पहले बैक, बैक का पार्ट बनाना है। मैंने बैक का पार्ट बना के रखा हुआ है और उस पर मैंने टोटल जो अब shoulder पे कितने फंदे रखने हैं आपको, shoulder पे आपको रखने हैं, जैसे मैंने रखे हैं ट्वेंटी फोर स्टिचेस। तो जब तक मेरी ट्वेंटी फोर स्टिचेस नहीं रह जाते तब तक मैं हर राइट साइड की रो में इसी तरह से दो का एक दो का एक करती जाऊंगी, जब तक कि मेरी जो लेंथ है पूरी नहीं हो जाती और जब तक कि मेरे जो ये स्टिच हैं ट्वेंटी फोर नहीं रह जाते, जो shoulder के फंदे हैं वो ट्वेंटी फोर नहीं रह जाते, तब तक मैं यहाँ पर दो का एक दो का एक करती जाऊंगी हर राइट साइड की रो में। उसके बाद भी हमें यहाँ पर डिजाइन डालना है। यहाँ पर हमें देखिए अभी हमारी ये कटाई पूरी नहीं हुई है, तो इसको भी हमने किस तरह से करना है, पहले आप दो का एक हमने यहाँ पर कर लिया, अब उसके आप बाद आप जो भी डिजाइन डाल रहे हो उसके साथ आप कंटिन्यू कीजिए, उसके साथ आप ये पूरा डिजाइन बना लीजिए इस रो को।
तो मेरा यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैंने जो फंदे बनाए हैं इनका मैं एक फंदा बनाऊंगी। आप जो भी डिज़ाइन डाले हो उसके साथ आप इस रो को पूरा कंप्लीट कर लीजिए, इस रो को पूरा कंप्लीट कर लीजिए। फिर मैं रॉन्ग साइड की रो आपको बताती हूँ, रॉन्ग साइड की रो से आपको किस तरह से करना है। तो आप देखिए मैंने राइट साइड से ये 41 स्टिचेस यहाँ पर बना लिए हैं। अब 41 नहीं, अब हमारे पास 40 स्टिचेस यहाँ पर है क्योंकि यहाँ पर हमने एक फंदा कम कर लिया। तो अब हम फिर से रॉन्ग साइड की तरफ को आ जाएंगे। अब यहाँ पर देखिए क्योंकि हम डिज़ाइन डाल रहे हैं, सॉरी क्योंकि हम यहाँ पर शेप दे रहे हैं तो अभी हमारी ये शेप पूरी नहीं हुई है। तो यहाँ पर ध्यान से देखिएगा क्या करेंगे, पहला फंदा सीधा उल्टा उतारा क्योंकि रॉन्ग साइड है तो उल्टा उतारेंगे, और उसके बाद ये I cord वाला स्टिच है तो इसको भी मैं उल्टा बना लूंगी। धागा पीछे करेंगे, ये हमारा बॉर्डर है, इसको हमने हर बार ऐसे ही बनाना है। एक फंदा सीधा, धागा आगे, एक उल्टा, धागा पीछे, एक सीधा, धागा आगे, एक उल्टा, धागा पीछे, एक सीधा, धागा आगे, एक उल्टा, धागा पीछे, एक सीधा। ये नौ फंदे हमने इस तरह से यहाँ पर बॉर्डर के बना लेने हैं। उसके बाद देखिए जो हमने दो का एक किया था, यहाँ पर जो दो का एक किया था उसके साथ देखिए आगे वाला फंदा भी हमने बनाना है, दो का एक करना है। अब ये कहाँ तक हम देंगे, इस तरह से दो का एक, दो का एक हमने हर रॉन्ग साइड की रो में करना है जब तक कि हमारे पांच फंदे कम नहीं हो जाते। मतलब यहाँ पर हमने हर रॉन्ग साइड की रो में पांच बार दो का एक, दो का एक करते जाना है। इस दसवें फंदे के साथ आगे वाला फंदा भी बनाना है, इस तरह से, इस तरह से बनाना है। फिर हमारी शेप जो है कंप्लीट हो जाएगी। कितनी बार करना है, यहाँ पर एक फंदा हमारा कम हो गया। अब हमने चार फंदे और कम करने हैं हर रॉन्ग साइड की रो में। इस फंदे के साथ हमारा ये फंदा आएगा, फिर इसके इस तरह से देखिए एक दो तीन चार, यहाँ तक हमने फंदे कम करने हैं हर रॉन्ग साइड की रो में। ठीक है, तो इस तरह से आपको करते जाना है। और अब आपने जो भी डिज़ाइन आप डाल रहे हो उसके साथ आप इस रो को कंप्लीट कर लीजिए। फिर मैं आपको आगे की रो बताती हूँ। अब राइट साइड पर आ जाइए। तो यहाँ पर फिर से हमने दो का एक करना है। तो पहले फंदे को उतारा और आगे वाले फंदों को सीधा बनाऊंगी और पीछे वाला फंदा इसके ऊपर से उतार देना है। इस तरह से देखिए। फिर ये मेरी जो भी डिज़ाइन है आपने उसके साथ ये रो पूरी कंप्लीट कर लेनी है। इस तरह से लास्ट में आपने भूलना नहीं है, जो बॉर्डर है वो उसको आपको वैसे ही बनाना है। जो नौ फंदों का बॉर्डर है वो हमने एक फंदा सीधा एक उल्टा इस तरह से बनाया है और दो I cord के स्टिच है तो वो आपको उसी तरह से ही बनाना है।
तो आप रॉन्ग साइड पे आ जाइए। अब देखिए क्या करना है आपको, राइट साइड से आपको वैसे ही बनाना है जैसे हम बना रहे हैं, और रॉन्ग साइड से आपको यहाँ तक एक फंदा हमने कम कर लिया था पिछली रो में यहाँ पर, तो अभी फिर से हमने दो का एक करना है। इसी तरह से जैसे आपको समझ में आ गया होगा। अब चार फंदे और हमने कम करने हैं हर रॉन्ग साइड की रो में। यहाँ पर दसवां फंदे के साथ हमें ग्यारहवां फंदा भी इकट्ठा बनाना है चार बार, मतलब चार बार आपको इसी तरह से बनाना है। और जो राइट साइड है हमारी वो वहां से हमने एक एक फंदा यहाँ पर हर बार कम करते जाना है, तब फिर आपकी शेप इस तरह से आएगी। और जब आपको लगे कि फंदे हमारे होने वाले हैं और हमारी लेंथ जो है shoulder की नहीं हुई है, तब आप फिर ऐसा भी कर सकते हो कि ये जहाँ पर हम दो हर बार दो हर राइट साइड की सिलाई में कम कर रहे हैं तो वहां पर आप हर तीसरी सिलाई में भी फिर यहाँ पर कम कर सकते हो। ठीक है, फिर आप हर थर्ड सिलाई में इसको कम कर सकते हो, थर्ड या फोर्थ सिलाई में आप इसको कम कर सकते हो, दो का एक कर सकते हो, जब तक कि आपके पास 24 स्टिचेस नहीं हो जाते और आपकी ये shoulder की जो लेंथ है वो पूरी नहीं हो जाती। तो मैं पूरा इसको कंप्लीट करके आपको बताती हूँ कि किस तरह से फिर ये दिखेगा, फिर हम दूसरी तरफ को आएंगे। I hope आपको समझ में आ गया होगा ये। तो अब यहाँ पर देखिए मैंने पूरी अपनी शेप जो है वो पूरी कंप्लीट कर ली है। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा बता दूं मैंने क्या किया। शुरू में मैंने ना यहाँ तक जैसे मुझे आ, मैंने हर राइट साइड में यहाँ पर एक एक फंदा कम किया है। फिर जब मुझे लगा कि यहाँ पर मेरे कम फंदे बच रहे हैं तो उसके बाद मैंने क्या किया, जैसे हर जो फोर्थ या फिफ्थ सिलाई होगी उसमें मैंने एक एक फंदा फिर कम किया। उसके बाद मेरी यहाँ पर फिर टोटल 24 स्टिचेस रह गए और मेरी जो लेंथ है shoulder की जितनी मुझे चाहिए वो भी मेरी पूरी हो गई है। तो यहाँ पर हमने इस साइड की जो शेप है वो कंप्लीट कर ली है लेफ्ट साइड की। अब हम राइट साइड में देंगे शेप, तो राइट साइड में भी सेम वैसे ही देंगे। यहाँ पर हम दो दो एक एक फंदा कम करते जाएंगे जहाँ तक देखिए यहाँ तक मैंने एक एक फंदा कम किया था। फिर उसके बाद मैं हर फोर्थ या फिफ्थ सिलाई में एक एक फंदा फिर कम करती जाऊंगी। यहाँ तक हमने bunai करनी है। तो यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा बता देती हूँ दूसरी तरफ हमने किस तरह से ये border बनाना है ये वाला। वैसे मैं बार बार बोल रही हूँ कि आप उस वीडियो को एक बार ज़रूर देखिएगा, क्योंकि अगर आप सीखना चाहते हो तो फिर आपको टाइम देना पड़ेगा और फिर आप उस वीडियो को एक बार ज़रूर देख लीजिए ताकि आपको ये शेप हम एक्यूरेट किस तरह से देते हैं, पूरी वो स्पेशल वीडियो बनी है, इसमें मैं आपको इतना ज़्यादा नहीं बता रही हूँ इस शेप के बारे में। तो चलिए अब दूसरी तरफ हम किस तरह से bunai करेंगे। मैं इसी सिलाई से करूंगी, बाकी ये हमारी कंप्लीट हो गई है, इसको मैं साइड में रखूंगी और इसी सिलाई से मैं यहाँ पर करूंगी। तो सबसे पहले ये हमारा बीच वाला फंदा है, इसको आपने ध्यान रखना है जो हमने सेफ्टी पिन के ऊपर उतारा था या स्टिच मार्कर के ऊपर। अब हमने यहाँ पर धागा ज्वाइन करना है दूसरी तरफ को। यहाँ पर देखिए धागा ज्वाइन करेंगे, अलग धागा हमें यहाँ पर ज्वाइन करना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पर धागा ज्वाइन करेंगे इस तरह से।
इस तरह से धागा ज्वाइन कर लिया। और अब ये पूरी रो हमारे पास यहाँ पर 41 स्टिचेस होंगे, तो ये पूरे हमने जो भी हम डिज़ाइन बना रहे हैं उसके साथ हमने इनको बना लेना है। ठीक है, ये रो आप पूरी कंप्लीट कर लीजिए, जिस भी डिज़ाइन के साथ आप इसको बनाना चाहते हो, जो भी आप डिज़ाइन बना रहे हो उसके साथ आपने इसको बना लेना है। ये पूरे 41 स्टिचेस आप बना लीजिए। उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि आगे हमने क्या करना है नेक्स्ट रो में। तो ये रो देखिए मैंने पूरी बना करके कंप्लीट कर ली है रॉन्ग साइड से। अब राइट साइड पर मैं हूँ, तो यहाँ पर जैसे हमने इस तरफ देखिए, जैसे हमने इस तरफ डाले थे कितने 9 फंदे हमने डाले थे, मेरे फंदे यहाँ पर निकल गए तो इनको मैं ठीक कर रही हूँ। यहाँ पर मैंने 9 फंदे बनाए थे, देखिए जो हमने बॉर्डर डाला था तो यहाँ पर हमने 9 फंदे बनाए थे। वैसे ही हमने इस तरफ भी 9 फंदे बॉर्डर के लिए बनाने हैं, राइट साइड के बॉर्डर के लिए भी। यहाँ पर देखिए आपको जैसे भी फंदे डालने हैं वैसे आप डाल सकते हो, पर हमें मतलब है यहाँ पर 9 फंदे कास्ट ऑन करने से। तो 9 फंदों का मैं बॉर्डर बना रही हूँ, इसलिए मैं 9 फंदे यहाँ पर डालूंगी। तो इस तरह से देखिए मैंने यहाँ पर 9 फंदे कास्ट ऑन कर लिए हैं, 9 फंदे हमने यहाँ पर बना लेने हैं। तो अब उसके बाद देखिए क्या करेंगे हम, सेम वैसे ही करेंगे जैसे हमने इस तरफ किया था, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा मैं फिर भी आपको बता देती हूँ। 2 फंदों में हमने यहाँ पर आई कॉर्ड डाली है, ठीक है। पहले फंदे को स्लिप करेंगे, पहली रो में तो हमने स्लिप कर लेना है, फिर आगे वाला फंदा सीधा बनाना है। ये 2 फंदों में हमारी आई कॉर्ड डलेगी। फिर धागा अपनी तरफ लाएंगे, बॉर्डर जैसे हमने डाला था, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, एक फंदा उल्टा। अब देखिए ये 9 फंदे तो हमने बना लिए, 2 फंदों में हमने आई कॉर्ड डाली और बाकी एक उल्टा एक सीधा एक उल्टा एक सीधा इस तरह से बना लिया। अब उसके बाद देखिए अब ये जो 10वां फंदा है और उसके साथ ही आगे वाला फंदा, इन दोनों का हमने पीछे की तरफ से ये देखिए इस तरह से, पहले आप चाहे तो उस फंदे को सीधा भी कर सकते हो इस तरह से, और फिर एक ये फंदा और एक ये आगे वाला फंदा, इन दोनों को हमने 2 का एक कर लेना है। फिर यहीं से हम टर्न हो जाएंगे जब तक कि हमारे पास यहाँ पर ये 9 फंदे कम नहीं हो जाते। हर राइट साइड की रो में हमने 9 फंदे कम करने हैं, तब तक हम सिर्फ यही बॉर्डर बनाएंगे जैसे हमने इस तरफ बनाया था वैसे हम इस तरफ बनाएंगे। फिर मैं एक दो सिलाई आपको बता देती हूँ, फिर उसके बाद आप इसको कंप्लीट कर लीजिए। तो अब देखिए ये जो 2 का एक किया था इस फंदे को स्लिप किया, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, और लास्ट के जो दो फंदे हैं उन दोनों को हम उल्टा बनाएंगे, क्योंकि इनमें हम आई कॉर्ड डाल रहे हैं तो इनको हम दोनों को उल्टा बनाएंगे। फिर यहाँ से फिर से हम टर्न हो जाएंगे। जो रॉन्ग साइड है उससे हमने जब तक हमारे नौ फंदे ये कम नहीं हो जाते तब तक हम इसी तरह से करेंगे रॉन्ग साइड से। और राइट साइड से देखिए जब तक हमारे नौ फंदे नहीं हो जाते पूरे कम, एक फंदा हमारा कम हो गया है। अब यहाँ पर हम हर दसवें फंदे के साथ ही आगे वाले फंदे नौ आठ फंदे और हम कम करते जाएंगे। तो अब देखिए पहला फंदा स्लिप किया, क्योंकि राइट साइड की आई कॉर्ड है तो दोनों फंदे हमने स्लिप करने हैं जो हमने आई कॉर्ड के लिए रखे हैं। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, ये सात फंदे हम इस तरह से बनाएंगे, एक उल्टा एक सीधा, एक उल्टा एक सीधा, इस तरह से। ये देखिए इस तरह से। इस तरह से बना लिया। अब ये दसवां फंदा है, इसके साथ देखिए मेरे यहाँ पर मैंने डिजाइन डाला हुआ है, ये मैंने एक से सात फंदे बनाए हैं, तो इसी के इसी के साथ देखिए इन सातों के साथ मुझे ये आगे वाला फंदा बनाना है, क्योंकि मुझे ऐसे भी इनका एक फंदा बनाना है। तो अब इसके साथ देखिए ये जो दसवां फंदा है इसके साथ ये आगे वाला डिजाइन मुझे बनाना है इस तरह से। ये मैंने कर लिया यहाँ पर डिजाइन। तो इस तरह से देखिए मैंने यहाँ पर ये एक फंदा फिर बना लिया। तो आपको इसी तरह से दो फंदे हमारे कम हो गए। अब सात फंदे हमने और कम करने हैं राइट साइड राइट साइड में, लेकिन तब तक हमने आगे वाले फंदे नहीं बनाने हैं जब तक कि हमारे ये पूरे नौ फंदे कम नहीं हो जाते सब, तब तक हम सिर्फ ये Armhole का border ही बनाएंगे। तो उसको आप कंप्लीट कर लीजिए। यहाँ पर देखिए मैंने पूरे नौ फंदे में यहाँ पर कम कर लिए हैं और नौ फंदों का मैंने border यहाँ पर बना लिया है। अब यहाँ इसके साथ देखिए मेरे जो यहाँ तक हैं फंदे, अब वो 41 स्टिचेस हो गए हैं। यहाँ तक मेरे 41 स्टिचेस हैं। यहाँ पर मैंने दो का एक किया। अब उसके बाद हम जो भी डिज़ाइन डाल रहे हैं उसके साथ हमने ये फंदे जो रिमेनिंग मेरे 41 में से जो रिमेनिंग फंदे हैं वो हमने बना लेने हैं। 10 फंदे इधर हो गए और 30 फंदे मेरे इधर को हैं, सॉरी तीस नहीं इकतीस फंदे मेरे इधर को हैं। तो इनको इस रो को हम पूरा बना करके कंप्लीट कर लेंगे। अब हम ये पूरी रो यहाँ तक बनाएंगे, तो उस रो को आप बना लीजिए। उसके बाद मैं आपको नेक्स्ट रो बताती हूँ, नेक्स्ट रो में हमने क्या करना है। ये इस रो को मैंने बना करके कंप्लीट कर लिया है। अब हम आ जाएंगे रॉन्ग साइड पर। तो रॉन्ग साइड में देखिए हमने क्या करना है।
एक ही फंदा और एक ही आगे वाला फंदा, इन दोनों का हमने दो का एक करना है। आप चाहे तो एक फंदे को बनाकर दूसरे को भी इसके ऊपर उतार सकते हो। अब जैसे हमने यहाँ पर देखिए इस तरफ जो शेप दी थी, यहाँ पर हम एक एक फंदा कम करते गए थे। कुछ सिलाइयों तक मैंने कम किया था और जब मुझे लगा मेरे पास कम फंदे बच गए हैं तो फिर मैंने हर फिफ्थ या फोर्थ सिलाई में फिर एक एक फंदा कम किया, जब तक कि मेरी जो shoulder की लेंथ है वो पूरी नहीं हो गई। और मुझे यहाँ पर ट्वेंटी फोर स्टिचेस चाहिए थे, तो जब तक मेरे ट्वेंटी फोर स्टिचेस नहीं रह जाते। अब हम इस तरफ भी वैसे ही करेंगे। इस तरफ हमने राइट साइड पे किया था और इस तरफ हमारी रॉन्ग साइड में दो का एक दो का एक होगा, जब तक कि हमारी जो लेंथ है वो यहाँ तक नहीं हो जाती, दूसरी लेंथ के बराबर नहीं हो जाती। और शेप भी हमने सेम जैसे इस तरफ दी है वैसे ही हमने इस तरफ भी देनी है। अब इसके बाद हम पूरा जो भी डिज़ाइन डाल रहे हैं उसके साथ हमने इस रो को पूरा कंप्लीट कर लेना है। इस रो को पूरा बना करके आप कंप्लीट कर लीजिए। तो अब आ जाइए नेक्स्ट रो पे राइट साइड पर। अब देखिए यहाँ पर तो हमने नौ फंदे कम कर लिए। अब उसके बाद देखिए यहाँ पर हमने फिर एक एक फंदा कम किया था पूरी सिलाई को बनाते हुए। पांच फंदे हमने फिर यहाँ पर कम किए थे, हर जो इस तरफ हमने रॉन्ग साइड की रो में किए थे और इस तरफ हम राइट साइड की रो में पांच फंदे कम करेंगे। यहाँ पर यहाँ तक हम पांच फंदे कम करेंगे, लेकिन हर राइट साइड की रो में हम इस दसवें फंदे के साथ ही ग्यारहवां फंदा भी बनाएंगे, जब तक कि पांच फंदे हमारे यहाँ पर कम नहीं हो जाते। उसके बाद हम इसको सीधा ही फिर बनाएंगे, फिर हम यहाँ पर कुछ भी डिक्रीज नहीं करेंगे। यहाँ पर हमने ये फंदा फिर ये दस फंदे का बॉर्डर ऐसे ही ऊपर तक बनाते जाना है। तो अब एक बार देख लीजिए यहाँ पर किस तरह से करना है। ये दो फंदे हमारे आई कॉर्ड के हैं तो इनको हम दोनों को स्लिप करेंगे, फिर सात फंदों में बॉर्डर डालेंगे, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा। अब देखिए यहाँ पर ये दसवां फंदा है। इस दसवें फंदे को चाहे तो आप इस तरह से सीधा कर लीजिए, इसके साथ ही आगे वाला फंदा हम पीछे की तरफ से दो का एक करेंगे और एक फंदा हमारा यहाँ पर कम हो गया। अब चार फंदे हमें और कम करने हैं, एक दो तीन चार, यहाँ तक हम ये फंदे कम करेंगे, ठीक है, हर राइट साइड की रो में। तो अब जो भी डिजाइन है उसके साथ आप इस रो को पूरा कंप्लीट कर लीजिए। देखिए इस तरह से आप इसको कंप्लीट कर लीजिए। उल्टी मेरी सारी रो आएगी तो मैं इसको उल्टा उल्टा बनाते हुए कंप्लीट कर लूंगी। तो अब मैं रॉन्ग साइड पर हूँ, देखिए रॉन्ग साइड पर। तो रॉन्ग साइड पर तो हमने हर बार देखिए जैसे मैंने आपको बताया दो का एक करना है आपको, दो फंदों को एक साथ उल्टा बनाना है, उससे हमारी फिर ये नेक की शेप आएगी, ठीक है। और जब आपको लगे कि वो मैं बार बार नहीं बताऊंगी आपको, जब आपको लगे कि आपके पास कम फंदे बच गए हैं तो फिर आपने फिर हर फिफ्थ सिलाई में फंदे कम करते जाना है, दो का एक करते जाना है इस तरफ।
अब उसके बाद हम जो भी डिज़ाइन डाल रहे हैं उसके साथ हमने कंटिन्यू करना है, ठीक है। अब आप डिज़ाइन के साथ कंटिन्यू कीजिए इस पूरी रो को और उसके बाद देखिए आपने इसी तरह से बनाना है। जैसे हमने इस तरफ बनाया वैसे ही हमने अब इस तरफ भी शेप देनी है, ठीक है। यहाँ पर हमने सिर्फ अब हम चार फंदे कम करेंगे हर राइट साइड की रो में। एक फंदा हमारा कम हो गया है, चार फंदे हम और कम करेंगे, उसके बाद हम इसको सीधा ही बनाएंगे, यहाँ पर फिर कुछ भी डिक्रीज नहीं करेंगे, लेकिन यहाँ पर हमें शेप देते जाना है, ठीक है। तो ये आपको पता चल जाएगा जब आप इस तरफ का बना लोगे तो आपको इस तरफ का भी पता चल जाएगा। तो अब मैं पूरा कंप्लीट करके आपको बताती हूँ कि किस तरह से फिर हमारा नेक ये दिखे। सो इस तरह से देखिए मैंने अपना वी नेक तैयार कर लिया है, आप देख सकते हो। अभी आपको लग रहा होगा कि ये बड़ा है साइज में, बट ये बड़ा नहीं है। जब हम इसको बनाएं, बुनाई करेंगे, देखिए इतना हमारा यहाँ तक आएगा ये, और इतना चौड़ा यहाँ से होगा, तो फिर ये नेक हमारा ऑलरेडी इतना रह जाएगा। सो आई होप आपको मेरा ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। प्लीज़ अगर आप इसके बाद भी आपकी कोई क्वेरीज रह जाती हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। सो थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।